हेलो डिफेंस लवर्स हम सभी जानते हैं कि AK-203 प्रसित कलास्टिकोव राइफिल AK-47 का अपग्रेड़िड वर्जिन है AK-47 की कीमत मुश्कल से 200 डॉलर होती है जबकि AK-203 की कीमत भारत में प्रेड्यूस होने पर 900 से 1000 डॉलर के बीच होने की उमीड जताई जा रही है तो AK-203 राइफिल, AK-47 राइफिल से लगभग 5 गुना जादा महंगी क्यों हैं? इस वीडियो में हम इन सभी चीजों को डीटेल में जानने वाले हैं और इस राइफिल की ब्रीफ हिस्ट्री भी जानने वाले हैं AK-47 कलाशने कोव राइफिल की 1st generation है, इसे 1947 में महाण मिखायल कलाशने कोव ने डिजाइन किया था एक शब्द का मतलब अफ्टो मत कलाशने कोव होता है जिसका मीनिक रश्यन में कलाशने कोव और आटमाटिक राइफिल होता है कलाशनिकोव राइफल्स की 2nd generation AKM है जिसे मिखेल कलाशनिकोव ने 1959 में डिजाइन किया था AKM ने AK-47 पर कई सुधार किये जिसे इसका उत्पादन आसान और सस्ता हो गया AK-47 के मिल्ड स्टील रेसीवर को U-shaped के स्टील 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 रेसीवर से बदल दिया गया था जो उत्पादन करने में काफी आसान था और हलका था एक sland cut compensator भी चोड़ा गया था क्योंकि AK-47 में कोई muzzle device नहीं था कलाशनिकोव राइफल्स की 3rd generation AK-74 है इसे 1974 में मिखेल कलाशनिकोव द्वारा डिजाइन किया गया था सबसे important difference इसमें आया इसकी शमता का परिवर्तन था अब ये 7.62x39mm कार्टरिज के बजाए नाटो के समान 5.45x39mm कार्टरिज फायर करती थी नाडीरा डीवन में एक improved version भी develop किया गया था जिसे AK-74M कहा चाता था कलाशनिकोव राइफल की 4th generation AK-100 सीरीज है जिसमें पिछले AK-74 की तुलना में बड़े सुधार थे इस सीरीज में एक low recoil variant भी develop किया गया था जिसे AK-107 कहा चाता था कलाशनिकोव राइफल की 5th generation AK-200 सीरीज है जो AK-100 सीरीज का upgraded version है हम इस सीरीज के डीटेल्स विशेश रूप से AK-203 के बारे में आगे इस वीडियो में डीटेल में बताएगे राइफल की 6th generation AK-12 सीरीज की है AK-12 अब तक की सबसे advanced कलाशनिकोव राइफल है AK-200 सीरीज से के तुलना में ये राइफल महेंगी है आईए अब AK-203 और AK-47 के बीच के difference को डीटेल में समझते हैं हम अपनी तुलना के लिए AK-203 के भारती produced version की तुलना करने वाले हैं AK-203 एक integrated compensator और flash hider के साथ आता है compensator एक प्रकार का muscle device है जो गोली चलाई गई गोली की दिशा में barrel से बाहर निकलने के बजाए सभी दिशाओं में कैसो को destroy करके बंदूग को recoil को कम करता है इस प्रकार conservation of momentum principle के अनुसार recoil कम हो जाती है एक flash hider muscle flash को कम करता है और इस प्रकार gunner की position को चुपाने में मदद करता है first generation के AK में muzzle device की कमी थी AK-203 पर यह muzzle device बंदूग की recoil को एक standard 5.56 rifles तक कम कर देता है जो 7.62 x 39 mm की power और penetration को बनाए रखता है AK-203 की pistol grip को फिर से design किया गया था और अब यह पहले से कहीं ज़ादा ergonomic है यह polymer से बना होता है और अंदर से खोकला होता है इसका उपयोग optic के लिए extra battery store करने के लिए भी किया जा सकता है handguard और stock अब कांच से भरे polymer से बने होते हैं AK-47 और AK-M पर लकड़ी के handguard और stock के विपरीत polymer handguard और stock में दराद नहीं आती है यह आग भी नहीं पकड़ते हैं यह हलके होते हैं और अधिक टिकाव भी होते हैं handguard भी heat shield आता है जो shooter के हाथ को barrel की गर्मी से बचाता है एक और बड़ा बदला है कि AK-203 में barrel एक free floating type है यह AK-47 के विपरीत handguard से जड़ा नहीं है इस प्रकार recoil handguard में transmit नहीं होता है यह rifle की accuracy में सुधार करने में मदद करता है original AK-203 AK-12 की तरह एक foldable telescopic stock में के साथ आता है लेकिन Indian variant AK-103 की तरह एक fixed लेकिन foldable stock के साथ आता है यह cost में कमी के लिए किया जाता है क्योंकि भारती infantry सेनिकों को stock के लिए अधिक उप्योग किया जाता है barrel में एक बड़ा बदलाव है barrel अब cold hammer forging method से बनाए गया है इसका व्यापक रूप से modern firearms बनाने के लिए उप्योग किया जाता है AK-47 को barrel but refining process का उप्योग करके बनाए गया था जो firearms के barrel बनाने का एक primitive तरीका होता है cold hammer forging बड़ रिफेलिंग की तुलना में बहतर dimensional accuracy देता है इसके परिणाम सरूप better gain structure और एक smooth surface finish होती है कलाशनिक ओफ फैक्टरीज में निरमित सभी genuine AK क्रोम line barrel के साथ आते हैं जो barrel को corrosion resistant भी बनाता है AK की new generation polymer magazine के साथ आती है यह polymer magazine पिछली metal magazines की तुलना में हलकी और जादा reliable होती है हाला कि AK-203 सभी प्रकार के AK magazine के साथ compatible होती है AK-203 pigtani rail के साथ आता है यह शायद सबसे useful feature है अब rifles पर किसी भी तरह का optics या कोई attachment लगाया जा सकता है इससे पहले AK-47 और अन्य राइफलें पिकटैनी रेल से absence में बनती थी optics को mount करने के लिए temporary arrangements करनी पड़ती थी जिसके परणाम सारूप अकसर zero error की कारण खराब accuracy होती थी तो यह सभी बदलाफ़ थे जो AK-203 को basic AK-47 से अलग बनाते है यह सभी developments 70 सालों से अधिक के विकास का परिणाम है हाला की basic design वही है जो AK-47 में हुआ करता था कलाशने कोफ राइफल्स का design वास्तव में timeless है कलाशने कोफ राइफल्स आने वाली पीडियों के लिए armed forces में सेवा करना जारी रखेंगे कलाशने करते है